पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव जिसके नतीजे अब सबके सामने आ चुके हैं, लेकिन उनमें से तीन राज्य जहां पर भारतीय जनता पार्टी को बम्पर जीत मिली है और इस बम्पर जीत ने सबको चौंका दिया है। कांग्रेस इतनी बुरी तरह से हारेगी, इतनी पिछड़ जाएगी, ये शायद किसी ने नहीं सोचा था। हाँ, हालांकि कई राज्य थे जहां पर माना यह जा रहा था कि हो सकता है कांग्रेस सत्ता में ना आ पाए, लेकिन इतनी बुरी स्थिति हो जाएगी, इतना कांग्रेस पिछड़ जाएगी, किसी ने नहीं सोचा था। इसीलिए आज इस वीडियो में पूरी रिसर्च के साथ मैं आपके सामने जुड़ी हूं और इस वीडियो में मैं आपको तीन राज्यों में खास तौर पर जहां पर कांग्रेस की हार हुई है और भारतीय जनता पार्टी की बम्पर जीत हुई है, अब इस तीन राज्यों में हार के मुख्य कारण क्या हैं, हालांकि आला कमान क्या इस पर अब उस तरीके से चर्चा करता है, क्या डैमेज कंट्रोल उस तरीके से किया जाता है, ये आने वाले समय में जरूर समझ में आएगा। लेकिन इन तीन राज्यों में हार की कुछ बड़ी वजह क्या रही है, क्या इस चुनाव को पलटा जा सकता था, इन कारणों पर अगर पहले फोकस किया जाता तो क्या इतनी बुरी हार कम से कम नहीं मिलती? वो कारण आज मैं आपको एक एक करके बताऊंगी। शुरुआत करते हैं, इस वीडियो को आखिर तक आप जरूर देखिएगा और उसके बाद आपकी राय भी हम जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन शुरुआत मैं उस पहले कारण के साथ करती हूं जो सबसे मुख्य कारण मुझे लगा है। सबसे मुख्य कारण आला कमान का रहा। वो आला कमान जिसकी स्थिति, जो शीर्ष नेतृत्व हमेशा जिसे हम कहते हैं, जो सिर्फ डैमेज कंट्रोल के लिए नहीं होता, बल्कि जब ग्राउंड पर चुनाव होते हैं तो उस शीर्ष नेतृत्व की जो भागीदारी होती है वो उस समय पर ज्यादा बढ़ जाती है। अब भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की जब मैं बात कर रही हूं तो अब आप ऐसे समझिए, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। बीजेपी की बात करूं तो आप खुद बताइए कि बीजेपी का कौन सा ऐसा बड़ा चेहरा होगा, कौन सा ऐसा आपने शीर्ष नेतृत्व में बैठा हुआ, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हो, कोई भी बड़ा चेहरा हो, कौन ग्राउंड पर नहीं दिखाई दिया। यहां तक कि दूसरे राज्य के मुख्यमंत्री भी चुनाव प्रचार करते हुए योगी आदित्यनाथ दिखाई दिए। लेकिन कांग्रेस की स्थिति में क्या हुआ, शीर्ष नेतृत्व ने उस तरीके से बागडोर को नहीं संभाला और ग्राउंड लेवल पर जो राज्यों के मुख्यमंत्री, जैसे वहां पर छत्तीसगढ़ और राजस्थान में खुद कमान संभाल ली और मध्य प्रदेश में भी यही दिखाई दिया जो लोकल लीडर्स हैं उन्होंने। अब मध्य प्रदेश में क्या हुआ, सबसे पहले आप वो देखिए। माना यह जा रहा था कि पहले से कर्नाटक मॉडल यहाँ पर लागू किया जा सकता है, लेकिन कमलनाथ ने पूरी तरीके से उसे बदल दिया। कमलनाथ ने जो कैंडिडेट्स थे उनकी सिफारिश आलाकमान के सामने रखी, वो खुद भी अड़ गए, कई सारे जो अंदर खाने की खबरें आई थी, और उसी तरीके से टिकट बंटवारा भी हुआ। अब दूसरी बात, आप राजस्थान में आ जाएंगे, चूंकि गहलोत की सरकार भी थी राजस्थान में, तो ऐसी खबरें भी सामने आई थी और बाद में हुआ भी। हवा महल से आप देखिए नहीं टिकट दिया गया महेश जोशी को, और महेश जोशी के लिए आखिरी समय तक वो फील्डिंग करते हुए दिखाई दिया अशोक गहलोत। शांति धारीवाल का भी नाम नहीं था, लेकिन शांति धारीवाल को टिकट देने पर किसी तरीके से उन्होंने मना लिया आला कमान को। यानी कि जो शीर्ष नेतृत्व अगर ये चाह भी रहा था कि थोड़ा सा बदलाव हो जाए, कि कुछ नए चेहरे सामने आ जाएं या किसी तरह तो कम से कम हमें जीत मिल जाए, वो लोकल लीडर्स ने होने नहीं दिया।
मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ की भी यहाँ पर यही स्थिति रही। तो ये कुछ कारण जो सबसे बड़ा फैक्टर यहाँ पर रहा शीर्ष नेतृत्व का, उससे बहुत अच्छे तरीके से भुना नहीं पाए और यही हमने देखा चुनाव प्रचार में भी हुआ कि उस तरीके से जो प्रचार था वो भी नहीं हो पाया। दूसरा जो मेजर कारण रहा, सबसे बड़ा कारण रहा, वो चुनावी वादे और घोषणाएं थे। और जब मैं चुनावी वादे और घोषणाएं कहती हूँ तो आप कंपेयर करिए भारतीय जनता पार्टी से। देखिए, इससे पहले बहुत चर्चाएं हुई हैं फ्री के रेवड़ी पर, लेकिन जब मैं चुनावी वादे और घोषणाएं कहती हूं तो वो हर राज्य में हर चुनाव में हमें दिखाई देता है। अब आप राजस्थान में अगर देखेंगे तो राजस्थान में अशोक गहलोत ने क्या कहा कि हमारी सरकार बन गई तो जो घर की महिला मुखिया होंगी उनको सालाना दस हजार रुपये दे देंगे, लेकिन कैश में किसी भी तरीके से आ, उनको नहीं समझ में आ पाया। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया, आप मध्य प्रदेश में देखिए लाडली बहना योजना, सीधा फायदा। और मैं आपको ये आंकड़ों से बता रही हूं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को जो प्रचंड बहुमत के साथ जीत मिली है उसमें महिलाओं की सबसे बड़ी भागीदारी रही है। यही राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ तीनों में हुआ कि जो चुनावी वादे और घोषणाएं की गई वो किसी न किसी तरह कॉपी लगने लगा। वो ये लगने लगा कि किसी को देख देख या चूंकि भारतीय जनता पार्टी ने वादा कर दिया है या ये कर सकती है, इसीलिए कांग्रेस भी घोषणाएं कर रही है। ये दूसरा मुख्य कारण रहा। तीसरा जो सबसे ज्यादा हमने पिछले पांच सालों में लड़ाई भी देखी और उसमें राजस्थान सबसे प्रमुख तौर पर है कि हर राज्य के दो दो चेहरे हमने देखे। अब जब मैं राज्य के दो दो चेहरे कह रही हूं तो आप इसको ऐसे सब, अब आप हो सकता है कि आप इसमें ये कह दें कि क्या इस बार तो बीजेपी ने भी चेहरा नहीं बताया, लेकिन बीजेपी का चेहरा ये तो कम से कम क्लियर था कि वो कमल पर चुनाव लड़ रहे हैं, कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ रहे हैं, और उसमें वो जब सफल हो गए तो इसकी डिबेट ही खत्म हो गई है। अगर वो चुनाव हार जाते, उनको सीटें नहीं मिलती, तब इस पर विश्लेषण हो सकता था, लेकिन चूंकि ऐसा करके वो जीत गए हैं तो इसका डिस्कशन खत्म हो गया है। लेकिन कांग्रेस ने क्या किया, सचिन पायलट और अशोक गहलोत की जो गुटबाजी थी वो लंबे समय तक हमने सरकार में पांच साल तक देख ली। 25 सितंबर की तारीख भी वो याद होगी और हूबहू यही जो स्थिति है वो बाकी राज्यों में भी दिखाई दी। यानी कि जनता में जो विश्वास था जिसकी कमी पहले ही दिखाई देती थी वो और ज्यादा बढ़ गई। आप देखिए, बाद में ये भी कहा गया कि सचिन पायलट ने अशोक गहलोत के साथ चुनाव प्रचार नहीं किया। पिछले बार तो वो बहुत तस्वीरें वायरल हुए थे जिसमें एक स्कूटी थी जिस पर सचिन पायलट उसमें साथ बैठे थे, अशोक गहलोत पीछे बैठे हुए थे। यानी कि ये माना जा रहा था कि वो दोनों मिलकर सरकार चलाएंगे और लोगों ने उसी माइंडसेट के साथ उन्हें चुनाव में जीत दिला दी। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ क्योंकि दोनों ने साथ में प्रचार नहीं किया। हालांकि हो सकता है कि ये वादों और घोषणाओं की वजह से हुआ हो, हो सकता है कि एंटी इनकम्बेंसी की वजह से हुआ हो, लेकिन जो चेहरा था वो बड़ा फैक्टर रहा और चेहरे में भी जो गुटबाजी थी वो एक बड़ा फैक्टर रहा, जिसकी वजह से माना यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं जो कांग्रेस है उसको हार का सामना करना पड़ा है। चौथा, और मैं इसे कहूंगी कि सबसे ज्यादा चर्चित अगर कोई टॉपिक रहा तो वो सॉफ्ट हिंदुत्व को लेकर था।
अब सॉफ्ट हिंदुत्व को लेकर मैं क्यों कह रही हूँ, जब आप देखिए कि मंदिर या हनुमान का भक्त होने की बात हुई, इसको लेकर डिबेट आपने अलग-अलग राज्यों में बहुत देखी, लेकिन फिर लोग सोचते थे कि अगर धर्म के नाम पर ही वोट देना है, और धर्म में जब मैं हिंदू कह रही हूँ, सॉफ्ट हिंदुत्व की बात कह रही हूँ, अगर सॉफ्ट हिंदुत्व के नाम पर वोट ही देना है तो डुप्लीकेट को क्यों दिया जाए? भाई जो कोर वोटर है ये तो सब जग जाहिर है ना कि वो बीजेपी के समर्थन में हमेशा से रहा है, चाहे वो फिर कैसे भी मुद्दे हों हिंदुत्व से जुड़े हुए। तो फिर जब हिंदुत्व के मुद्दे पर ही वोट देना है तो फिर कांग्रेस को क्यों दे? फिर तो भारतीय जनता पार्टी थी ही। ये भी एक बहुत बड़ा हार का कारण रहा कांग्रेस का। और पांचवा जो वोटों का ध्रुवीकरण हुआ, और जब मैं वोटों का ध्रुवीकरण कहती हूं तो फिर आप ये समझिए कि अगर मैं राजस्थान पर एक बार फिर से आ जाऊं तो कुछ ऐसे मुद्दे रहे इस बार जो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड रहे। राजस्थान में कन्हैया लाल की हत्या, और जब कन्हैया लाल की हत्या हुई तो कन्हैया लाल की हत्या का कारण क्या रहा? वो एक बहुत बड़ा कारण रहा कांग्रेस की हार का। अब बाद में फिर ये भी कहा गया कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में केस चलने की इजाज़त नहीं दी गई, या फिर आप उसको याद करिए जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद बड़े स्टार प्रचारक जो भारतीय जनता पार्टी के माने जाते हैं वो जयपुर में गए और परकोटे में उनका रोड शो हुआ। और परकोटे में जब रोड शो हुआ तो आप सोचिए कि उन्होंने कहाँ से वो शुरुआत की, जहाँ पर बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था जयपुर में, कौन सा वो इलाका था, ये सब कुछ ऐसे वक्त में हुआ। और, और ऐसे वक्त में रोड शो जब कांग्रेस की सरकार है और आरोपी बरी हो गए हैं उस बॉम्ब ब्लास्ट के, तो सीधे-सीधे ये निशाना था गहलोत सरकार पर कि तुष्टीकरण की राजनीति है, और तुष्टीकरण की राजनीति का जो आरोप है वो तीनों राज्यों में कहीं ना कहीं हमने देखा कांग्रेस पर, राजस्थान में भी, मध्य प्रदेश में भी और छत्तीसगढ़ में भी। ये पांच मुख्य कारण रहे जो कांग्रेस की हार की वजह बन गए। और ये माना जा रहा था कि अगर इस पर पहले से फोकस किया जाता तो हो सकता था कि अब देखिए जीतती या हारती है दूसरा विषय, लेकिन कम से कम इतनी, इतना ज़्यादा जो डिफरेंस आया वो शायद नहीं आता। लेकिन और भी कई कारण हो सकते हैं जिस पर कांग्रेस आने वाले समय में अगर चर्चा करती है तो शायद वो और ज़्यादा बेहतर हो पाए। और जब मैं डैमेज कंट्रोल कहती हूँ तो डैमेज कंट्रोल आप समझिए तभी होता है जब पार्टी इसको डैमेज माने। अगर डैमेज मानेगी तो कंट्रोल हो जाएगा, वरना आगे अभी बहुत चुनाव है और अभी तो लोकसभा चुनाव भी होना है, फिर कांग्रेस क्या वहाँ कॉम्पिटिशन में भी रह पाएगी क्या? इन सब पर आप क्या सोचते हैं? वीडियो आपको कैसे लगा कॉमेंट करके ज़रूर बताइए।